Hello everyone, this is Lakshita Sethi and you're watching Social Seller Academy दोस्तो आज की वीडियो बहुत ही ज़ादा informatic होने वाली है आज मैं आप सभी को best marketing strategies बताने वाला हूँ ऐसे step by step ऐसे processes बताने वाला हूँ जिससे आप अपने business को बिना कुछ invest की zero level से marketing कर सकते हैं तो basically छोटे business को एकदम basic level से कैसे marketing करते हैं आपको इस वीडियो में complete information मिल दाएगे तो जब भी मैं marketing के बारे में लोगों से बात करता हूँ तो मुझे दो चीजे पता चलती है पहले है कि लोगों को marketing और promotion की बीच में difference नहीं पता चलता आज भी लोग यह समझते हैं कि marketing मतलब होता है कि bulk में promote कर दो, bulk में email करो, bulk में SMS करो और वहीं दुसरी सबसे बड़ी गलती करते हैं लोग कि marketing करने के पहले अपना sales channel बना के नहीं रखते हैं अपनी खुद की website नहीं बनाते हैं, अपनी खुद का catalog नहीं बनाते हैं और जब भी वो marketing करते हैं और customers को invite करते हैं तो लोगों को ऐसा सही sales channel नहीं दिखता है जिसमें लोग convert होएं क्योंकि marketing लोग at the end इसलिए करते हैं क्योंकि उनकी sales होएं और उनका खुद का sales channel नहीं होता, खुद की website नहीं होती, खुद का catalog नहीं होता, खुद का brand का content नहीं होता इसलिए उनका ज़्यादातर marketing effort बिकार चले जाता है अगर आपके भी साथ same problem है तो आप अपनी खुद की online website create कर सकते हैं दुकान एप से अपनी खुद की website बना सकते हो, in fact दुकान एप में एक नया feature है जिससे आप अपने कुद का mobile application तक के बना सकते हो, आप अपना mobile AP के export कर सकते हो इन फैक्ट दुकान एप में feature है जिससे आप discount coupons बना सकते हो, इन coupons को अपने customers की बीच में circulate करके आप अपनी sales काफी increase कर सकते हो तो आगे मैं आप सभी को 5 step strategies बताने से पहले आपको एक principle बताना चाहूँगा कि marketing जो होती है वो direct sales तक की नहीं ले जाती marketing trust generate करती है और वो जो trust है वो sales तक के ले जाता है ज्यादा तर लोगों को लगता है कि marketing से directly लोग sales तक के जाते हैं लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है marketing काम करता है trust generate करने का, लोगों के अंदर भरोसा generate होता है, trust generate होता है लोग उस trust के बाद लोग product को purchase करते हैं आपकी sales होती है, तो यह 3 step process होता है, generally लोग इसको 2 step process सबसते हैं, अब मैं आप सभी को 5 ऐसे steps बताऊंगा, जिससे आप easily trust gain कर सकते हो सबसे पहली marketing strategy है nearby marketing, अब nearby marketing सबसे जादा लोग underestimate भी करते हैं इस चीज़ को या फिर समझते भी नहीं कि nearby marketing कितनी important है nearby marketing का मतलब होता है कि आप सबसे पहले अपने friends, family members या आसपास के लोगों को marketing करो अब ये काफी लोग सोच रहूंगे कि यार ये तो हमको पता ही था, लेकिन जादातर start-ups या जादातर online business इसी stage में fail हो जाता है क्योंकि वो क्या करना शुरू करते हैं, जैसे ही वो कोई नया product launch किये, नया start-up या नया business launch किये, सीधा वो social media में post करना शुरू कर देते हैं और ये बिल्कुल भी सही तरीका नहीं है, सही तरीका है actually अपने brand के बारे में communicate करो personally phone करके क्योंकि आपके friends और family member already आपके उपर trust करते हैं, उस trust factor का आप advantage उठा सकते हो, उनको अच्छे से communicate करके उनको अपने business अपने brand के बारे में बता सकते हो, उससे तीन चीज़ का benefit होगा सबसे पहली चीज़ कि आपको अपना first customer अपने friends या family member से मिलेगा, दूसरी चीज़ आपको feedback और suggestion मिलेगी जो कि genuine feedback होगी जो आपका family member या आपका friend आपको देगा, और तीसरी चीज़ आपका और marketing channel बढ़ेगा, क्योंकि जब आपके friends और family members आपकी business के बारे में जानते हैं, तो वो और share करते हैं आपकी content को, वो आपके marketing channel बन जाते हैं, अब जब आप शुरू में business बना रहे हो, तो आप nearby marketing से easily 15-20 customers तक के ला सकते हो, जैसे ही आपका customer base दीरे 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 ग्रो होता है, आप अपने business को nearby marketing को shift करो network groups में, अब network groups मेरा personally favorite है, क्योंकि network groups से बहुत सारे businesses काफी तेजी से grow होते हैं, और काफी तेजी से बड़े हैं, in fact, आज की date में social seller academy जहां पे भी है, वो network groups की कारण है, हमारे पास ऐसे 10-15 बहुत सारे whatsapp groups हैं, जिनके अंदर हम अपने selected लोगों को रखते हैं, selected resellers को लखते हैं, friends या family members को रखते हैं, जो शुरू से हमारे साथ और basically अगर हमको कुछ भी launch करना रहता है, कोई भी नई video launch करनी रहती है, कोई भी नया product launch करना रहता है, तो हम सबसे पहले उस group में डालते हैं, उस group से लोग बाकी हर जगा share करते हैं, तो basically ऐसे 10 group तो आप समझ लीजी हैं, हमारे पास 1000-1500 ऐसे लोग हैं, जब भी हम कोई family members हैं, जो भी आपकी initial customers हैं, सब को रिक्वेस्ट करो, कि आप भी अपने phone में group बनाओ और अपने पहचान वालों का group बनाओ, देखिए मैंने आपको बोला था ना, marketing से sales नहीं होती, marketing से trust generate होता है, तो basically आप जब लोगों को add करते हो, तो आप उनका trust factor भी add करते हो, अब suppose मै मैंने अपने दोस्त को अपने group में add किया, उसने अपना खुद का एक group बनाया, और मेरे product को वो उस group में परचार करना शुरू कर दिया, उस group में उसने अपने friends को रखे, तो जो उसके friends है, वो उसके उपर trust करते हैं, उसके trust factor के कारण मेरी sales होगी है, मेरा business grow होगा, तो ये बहुत अच्छा तरीका है, तीसरा जो step होता है, वो है local marketing या भी जिसको बोलते है local listing, देखें जब भी हम marketing के बारे में बात करते हैं, लोग social media marketing के बारे में जादा बात करते हैं, लोग local listing के बारे में बात नहीं करते हैं, लेकि local listing initial level में बहुत important चीज़ है, जो कि हर business को initially grow क करती है लोकल लिस्टिंग मतलब जितने भी ऑनलाइन डायरेक्टरीज हो गई वहां पे आपको अपने बिजनेस के बारे में लिस्ट करके रखना है अपकोस शुशल मीडिया में अकाउंट बनाना भी लोकल लिस्टिंग में आता है लेकिन बेसिकली जो जो ऑनलाइन डिरेक्टरीज है सबसे पहले आप वहां पे जाके अपना अकाउंट बनाओ वहां पे अपने बिजनेस को रजिस्टर करो ताकि कोई भी आपके एरिया का बंदा अगर सर्च करे तो आपका बिजनेस सबसे पहले उपर आए फिर दोस्तों लोकल मार्केटिंग मे एक और चीज होती है जो बहुत इंपर्टेंट होती है वो होती ही न्यूस पेपर मारकेटिंग बहुत सारे लोगों को यह लगता है कि न्यूस पेपर मारकेटिंग पुरानी हो गई है अभी वर्क नहीं कर रही लेकिन मैं आप सभी को बता दू आज भी बहुत सारे ऐसे ल की website में वेबसाइट से shopping करें और basically वहां से आपका sales funnel बने तो जब भी आप अपने network मार्केटिंग कर लिये हो और उसके बाद आपको आगे बड़े लेवल पर मार्केटिंग करना है तो आप अपने local of-amento marketing करना है मतलिए अपने से जितना हो सकता अतना ही मार्केटिंग करने तो सबसेब अच्छा तरीका है content marketing करना और उसका एग्जंपल भी आपको बताओं गई अपने से एग्जंपल बताओंगा देखिए आज मैं customers बनेंगे, client बनेंगे, तो इस content के through मैं आप सभी के साथ एक relationship build कर रहा हूँ, एक trust factor बिल्ट कर रहा हूँ, आज की date में सबसे viral तरीका है, खुद की reels बना रहा है, reels इतनी तेजी से grow हो रही है, इतनी तेजी से viral हो रही है कि आप अपना बहुत अच्छा brand का content या अपने business का content reels में बना सकते हो, और daily basis में अपने customers के साथ या अपने clients के साथ, अपने potential customers के साथ engage कर सकते हो तो content marketing के बाद end में paid marketing आती है, जिसमें आप पैसा invest करके अपने business को grow करते हो Facebook ads, Google ads में invest करते हो, अब बहुत सारे लोग है जो ये चीज़ पीछे से करना शुरू करते हैं जैसी business को शुरू करते हैं, वैसे ही paid ads में invest करना शुरू करते हैं Google या Facebook advertisement में पैसा डालना शुरू करते हैं, ऐसा बिलकुल भी नहीं करना है, ये end में करना है जब आप growth stage में हो, जब आपका business पैसा कमा रहा हो, जब आप continuously grow कर रहे हो, तो basically जब भी आप एक local area से या अपने content वाली अपनी community से आगे जाना चाते हैं और बहुत सारे लोगों को अपने business के बारे में बताना चाते हैं, अपने business को grow करना चाते हैं, तो growth stage में आप paid advertisement का use करते हो Facebook या Google Ads में invest करते हो और जो paid marketing में सबसे अच्छा तरीका होता है, वो है influencer marketing कराना, मतलब ऐसे बंदे को पैसे देना हो, और ऐसे बंदे से marketing कराना जिसके already social media में बहुत सारे followers है, बहुत सारे subscribers है तो देखिए, at the end मैंने आपको बताया था लोग marketing से trust gain करते हो और trust gain करने के बाद sales होती है तो जितने भी influencers है उनकी already एक trust built up है अगर वो कोई भी product को promote करेंगे तो उनकी audience है, उस चीज़ के उपर trust करती है, और basically action लेती है So better than running paid campaigns on Facebook and Google, first invest in influencer marketing जो की आज की date में सबसे solid तरीका अपने business को grow करने का, तो दोस्तो basically ये 5 तरीके हैं जिससे आप अपने business को बिना invest किए, एकदम छोटे level से grow कर सकते हैं आप ये चीज़ को समझ के रखिए कि आपको marketing हर बड़ा के नहीं करना है बहुत सारे लोगों को नहीं करना है marketing जितनी systematic होगी उतनी अच्छी marketing होगी और एक और चीज़ आपको बहुत अच्छे समझना है कि marketing negative भी हो सकती है अगर आप कोई भी गलती किये या फिर कोई भी ऐसा step किये, कोई भी हर बड़ाए किसी भी चीज में, किसी भी चीज में जादा invest किये तो हो सकता है कि आपकी negative marketing भी हो जाए या negative प्रचार जिसको बोलते हैं वो भी हो जाए तो अगर आप basic level से कर रहे हैं तो आपकी कभी negative marketing नहीं होगी क्योंकि आप छोटे level से शुरू कर रहे हो आपको धीरे-धीरे लोगों का response मिलते जाएगा कि क्या सही है, क्या गलत है और वो ही अगर आप बहुत बड़े level पर marketing कर लो और शुरू से हजारो लाखों रुपे invest कर लो तो हो सकता ही कि आपकी negative marketing हो जाए और आपका business बढ़ने की जगा और घट जाए तो I hope आप सभी को इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा I hope ये वीडियो आप सभी के लिए valuable हुई होगी आप यकीन मानिए इस वीडियो को बनाने के लिए मैं को 10 से ज़्यादा takes लगे है और इस वीडियो को like जरूर करना मेरे चैनल को subscribe जरूर करना और बहुत जल्दी आप सभी के लिए next वीडियो भी आने वाली है Thank you so much guys for watching this video